हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पॉली टेकनिक कॉलेज में द्वितिय चरन के लिए रेल मगरा खमनोर देर बाड़ा के लिए प्रसिक्षन आयोजित हुआ वह मद्दान दल इसके बाद अपने अपने गंतव्यों के लिए प्रस्थान कर गए जिसमें द्वितिय चरन के लिए 51 बाड़ो के कुल 70 ग्राम पंचायतों के 30 तरपन मद्दान केंद्रों पर मद्दान होगा इस अफसर पर परियवेशक राजे इंद्रभट ने चिनाफ कारे को जिमिदारी वह कोरोना महमारी से सतर्प्ता वह साफधानी के साथ निर्वोचन कारे करने के लिए कहा उन्होंने आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन की पालना के निर्देश दिये वह महत्वपूर्न जानकारी दी जिला निर्वोचन अधिकारी अर्वन कुमार पोस्माल ने कहा कि कोरोना महमारी को देखते हुए चुनाफ कारे साफधानी सजब तक इस साथ करना है जिसमें मास, सानिटाइजर, व्यक्तेश दूरी आदी का प्रयोग करना है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि शुक्रवार को होने वाले मंदान के लिए सभी विवस्ताएं पूरी कर ली गई है इस अफसर पर उन्होंने कॉलेज की सभी विवस्ताओं का निरिक्षन किया परिक्षन में उप जिला निर्वोचन अधिकारी राकेश कुमार, CEO जिला परिश्रत निमिशा गुपता मुख्य निश्पादन अधिकारी मंदर मंडल जितेंद्र ओजह ने पेठा सीन अधिकारियों, PO, बूत मदनान केंद्र, कोरोना महमारी के दौरान सावधानी परतनी, मास सानिटाइजर, दूरी, हैंड गलब्स के उप्योग आधिके बारे में विस्ताव से जानकारी दी इस अफसर पर जिला परिशत की मुख्य कारीकारी अधिकारी निमिशा कुप्ता ने भी प्रसिक्षन आर्तियों को चुनाव से जुड़ी महत्व पूर्न जानकारी दी प्रसिक्षन में एतिरिक जिला पुलिस अधिक्षक राजेश कुप्ता ने भी कानून विवस्ता मदान केंद्रों की सुरक्षा विवस्ताओं की बारे में बताया मदान दलों की रवानगी तीनों शेत्रों के लिए मदान दल प्रसिक्षन के बाद अपने अपने शेत्रों के लिए प्रस्थान कर गए द्वितिय चरन के समस्त अधिकारियों एवं कार्मिकों के प्रात्त आठ बचे एवं 11 बचे के अंतिम प्रसिक्षन के बाद मदान शे कंदरु पर मद्दान होगा तीनों शेत्रों की कुल मद्दान का समय के लिए राद समन से नरेंदर सिंग खंगारोत की रिपोर्ट